तो what, when, why, where, who, whose, whom, which, or how ये 9 words जब भी आएंगे sentence के बीच में या कोई प्रेश्न ये 9 words से किसी एक words से शुरू होता है तो आपको सिर्फ 2-3 words में beautifully simple answer देना है beautifully simple answer संख्षिप्त, सरल, सुन्दर जवाब देना है तो मैं पूछूंगा What's your name? Sir, my name is गलत What's your name? Sir, I am गलत What's your name? Ravi Where are you going? Home What time will you come back? 9.30 Who are you going with? My friends When will you go to Bombay? Next month When are your holidays starting? Sir, Saturday सिर्फ उतना बोलना है आपको देखे, जब आप कम बात करेंगे तो आप बहतर बात करेंगे और लोगों को यकीन आजाएगा कि आप English में grip maintain कर रहे हैं और एक बात है इसके साथ मैं जोड़ देता हूँ एक small lesson वो है Please talk not more than two to three words per second जब आप हिंदी में बोलते हैं तो ऐसा होता है कि आप बहुत ही fast सोचते हैं और बोलते हैं क्योंकि what to talk और how to talk दोनों के बारे में grip आपका पकड जो है आपका वो perfect है मगर आप English में बात करेंगे ना तो आपके sentence formation के tensions से आपको बात जो आप बात करते हैं जैसे मैं आप अभी हिंदी में सोच रहा हूँ सोच के बोल रहा हूँ वैसे आपको English में तकलीफ महसूस होती है तो आप क्या करेंगे आप बोलेंगे कि I will go tomorrow देखें तो आप धीरे से two to three words per second बोलेंगे तो आपके सोच और आपके words match हो जाएंगे अगर आप जल्दी जल्दी बोलना चाहेंगे जैसे आप मदर टंग में कहते हैं न अरे उसको मैं दस बार बोल रहा हूँ उसने सुना नहीं इसलिए मैं उसको बोला कि last warning है ऐसे आप fast बोलते हैं जल्दी बोलते हैं एक second में 9 words तक इस्तमाल करते हैं मगर English में जब आप बात करेंगे I am requesting you please do not use more than 2 to 3 words per second हम teachers जब training लेते हैं तो हम teachers को बताया जाता है कि जब आप बोलते हैं do not speak more than 2 to 3 words per second क्योंकि जब हम class में किसी को कुछ चीज के बारे में explanations दे रहे हैं तो we have to reach out to the lowest common denominator जो class में बहुत ही कमजोर बच्चा होता है उसको भी आसानी से समझ में आना चाहिए कि मैं क्या बोल रहा हूं इसी तरीके से आपको जब किसी के साथ अंग्रेजी में बात करने का मौका मिलता है तो उनको एक impression देजिए कि मैं इस तरह बात करता हूं इसका मतलब है तू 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 त्री वर्ट्स पर सेकेंड उससे ज्यादा नहीं बोलेंगे तो मैं यकीन के साथ कहता हूं कि आप बहुत ही बहतर बात करेंगे I don't want you to improve English and then learn better English I want you to speak better English right from the first day नमस्कार आप ये वीडियोस लेखिए और मुफ्ट में हिंदी से English आसानी से सीखिए प्रीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू चार मढईब कीजिए तो मांईब कीजिए तो महँद। बहुत ऑल